अगर आप सरकारी नौकरी की तलाश में हैं तो हम आपको बताते हैं top five government job in India. सरकारी नौकरी में जॉब सिक्योरिटी तो होती है, साथ में ही कई और बेनिफिट भी मिलते हैं। साथ में रिटायरमेंट के बाद कुछ जॉब में पेंशन भी मिलती है। साथ ही आप और आपकी फैमिली को मेडिकल बेनिफिट भी मिलते हैं। हमारे देश में कई तरह की सरकारी नौकरी उपलब्ध है, तो ऐसे में आप किस क्षेत्र में नौकरी करना पसंद करेंगे? चलिए हम आपकी कंफ्यूजन दूर करने में थोड़ी सी मदद हम भी कर देते हैं। पाँचवें नंबर पर है बैंक। देश भर की सबसे बेस्ट जॉब में से एक बैंकिंग सेक्टर जॉब मानी जाती है और अगर जॉब आपको सरकारी बैंक की हो तो फिर मज़ा ही क्या है। अच्छी salary और छुट्टियों के साथ साथ जॉब सिक्योरिटी और पेंशन भी मिलती है। बैंक में मैनेजर की salary लगभग चालीस हज़ार से शुरू होकर डेढ़ लाख तक होती है और क्लर्क की बात करें तो तीस हज़ार से शुरू होकर लाख तक होती है। एंट्री लेवल की अन्य सरकारी जॉबों में जितना पैसा मिलता है उसके मुकाबले बैंक की जॉब में काफ़ी वेतन मिलता है। पैसा ही सब कुछ नहीं होता, अगर वेतन काफ़ी मिले और ड्यूटी का कोई समय तय नहीं है तो काफ़ी परेशानी होती है। इस नज़रिए से बैंक की जॉब काफ़ी बेहतर है। सरकारी बैंकों में सुबह नौ बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक ड्यूटी करनी होती है। इसमें देर रात की पाली नहीं होती। इसमें कोई एम्प्लाई अपने निजी और पेशेवर जीवन में संतुलन बना सकता है और अपने बच्चों को समय भी दे सकता है। अन्य सरकारी नौकरियों के मुकाबले बैंक में तेज़ी से तरक्की का अवसर भी मिलता है। साथ में ही आपको लोन भी सस्ते रेट पे मिलता है। खासतौर पर जब लोग सुनते हैं तीन हज़ार से कुछ ज़्यादा vacancy के लिए पंद्रह लाख से ज़्यादा लोग आवेदन करते हैं, इसलिए बैंक की जॉब एक अच्छी और सेफ जॉब मानी जाती है। चार नंबर पे है प्रोफेसर की जॉब, यानी टीचिंग की जॉब। जो स्टूडेंट प्रोफेसर लाइन में जाना चाहते हैं वो अपनी ट्वेल्थ क्लास में ही अपना सब्जेक्ट चुने जो उनको अच्छा लगता है। उसके बाद अपनी ग्रेजुएट की डिग्री उसी स्ट्रीम में लें, उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री प्राप्त करें, उसके बाद फिर आपने कंपटीशन एग्जाम पास करने हैं जिसमें यूजीसी नेट और स्टेट लेवल का सिलेक्ट एग्जाम होता है। अगर आप इंजीनियरिंग कॉलेज में जाना चाहते हैं तो आपने गेट की परीक्षा पास करनी होगी। इसके अलावा किसी साइंस रिसर्च से जुड़े संस्थान में प्रोफेसर बनने के लिए C S I R NET परीक्षा पास करनी होती है। अब बात करते हैं कॉलेज प्रोफेसर की salary की। कॉलेज प्रोफेसर की कमाई कॉलेज या यूनिवर्सिटी से मिलने वाले वेतन से होती है। एक आंकड़े के मुताबिक सरकारी संस्थानों में कार्यरत प्रोफेसर का वेतन चालीस हजार से डेढ़ लाख के बीच हो सकता है। इसके अलावा कॉलेज प्रोफेसर गेस्ट टीचिंग या विद्यार्थियों को कोचिंग देकर अतिरिक्त कमाई करते हैं। लेकिन यह अनेक बातें जैसे प्रोफेसर किस लोकेशन में कार्यरत है या किस कॉलेज में काम कर रहा है। भारत में आईआईटी, एम्स, बिट्स इत्यादि संस्थानों में प्रोफेसर बहुत ज्यादा salary भी लेते हैं। जहां तक career में प्रगति की बात है तो एक कॉलेज प्रोफेसर धीरे धीरे तरक्की करके चांसलर भी बन सकता है। तीसरे नंबर पे आती है psu. psu की फुल फॉर्म होती है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। हमारे सबके मन में यह सवाल आता है psu job प्राइवेट होती है या सरकारी, इसके ओनर मालिक कौन होते हैं? इसका 50% या उससे ज़्यादा मालिकाना हक होता है government के पास, जैसे सरकारी बैंकों का होता है। इसको तीन तरीके से हम डिवाइड कर सकते हैं, state government under, central government के अंडर और टेरिटोरियल government के अंडर। इसको हम government job भी बोल सकते हैं, लेकिन इसकी salary और बेनिफिट government job से ज़्यादा होते हैं। इसको आगे भी हम तीन हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, महारत्ना, नवरत्ना और मिनी रत्ना। महारत्ना सबसे अच्छी कंपनी मानी जाती है, जिसमें O N G C, SAIL, B H L, N T P C, GAIL कंपनियां हैं। इसके बाद नवरत्ना कंपनियां जिसमें H P C L, M T L, B L, उसके बाद में मिनी रत्ना जिसमें H C L, airport authority of India, RITES, Cochin shipyard. मैंने आपको कुछ प्रमुख नाम बताए हैं, इसके अलावा भी बहुत सारी कंपनियां इनके अंडर में होती हैं। अब आपका मन कर रहा होगा इसमें job कैसे प्राप्त की जा सकती है। इसके लिए आपको गेट्स का एग्जाम पास करना होता है या इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम पास करना होता है। कुछ psu कंपनी डायरेक्ट कॉलेज से प्लेसमेंट लेती है, जैसे आईआईटी या बड़े जो इंजीनियरिंग कॉलेज हैं, government कॉलेज हैं या प्राइवेट कॉलेज है, उनसे डायरेक्ट प्लेसमेंट लेती है ये। अब बात करते हैं salary की। अगर आप महारत्ना में job करते हैं तो लगभग आपको पचास हजार से अस्सी हजार रुपए से शुरुआत हो जाती है आपकी। नवरत्ना और मिनी रत्ना में कुछ इससे कम पैसे मिलते हैं। आप psu में डायरेक्टर के पद तक जा सकते हैं। psu में job करने का एक एक्स्ट्रा बेनिफिट ये है कि आपको इसमें पर्क ज्यादा मिलते हैं। अगर आप ओवर टाइम करते हैं आपको फोर्टी परसेंट मिलता है salary का, और साथ साथ में आपको मोबाइल के पैसे, आपको कार बाइक के लिए तेल के पैसे, लैपटॉप के लिए, फर्नीचर, सब के लिए बहुत एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलते हैं psu में job करने के। अब बात करते हैं पोजीशन नंबर दो की। दो नंबर पर है डिफेंस सर्विस। डिफेंस सर्विस में आर्मी, एयरफोर्स, नेवी सारे आते हैं। यह सर्विस एक सम्मानजनक है, यह हमें देश के दुश्मनों से बचाती है। डिफेंस सर्विस के लिए अलग-अलग परीक्षाएं होती हैं, जैसे कि N D A, C D S, F CAT, इसके अलावा और भी होती हैं। इसमें salary भी ज़्यादा होती है, आपकी शुरुआत पचास हज़ार से हो जाती है। डिफेंस सर्विस में प्रमोशन भी जल्दी मिलती है। एनडीए में मिनिमम क्वालिफिकेशन होती है ट्वेल्थ पास या आप ट्वेल्थ में अपीयर हैं विथ साइंस साइड, और केवल इसमें पुरुष ही भाग ले सकते हैं। इसकी परीक्षा साल में दो बार होती है। एनडीए एग्जाम में बैठने के लिए उम्र होती है साढ़े सोलह साल से साढ़े उन्नीस साल के बीच। अब बात करते हैं सीडीएस की। सीडीएस के लिए उन्नीस से पच्चीस साल की एज होनी चाहिए और आप किसी भी फील्ड में ग्रेजुएट हो या मेल और फीमेल दोनों ही एग्जाम दे सकते हैं। साल में दो बार परीक्षा होती है जो कि यूपीएससी ही कराती है। एनडीए और सीडीएस में पहली पोस्टिंग जो होती है वो लेफ्टिनेंट की होती है। डिफेंस सर्विस में काफ़ी अलाउंस मिलते हैं, जैसे वर्दी, मुफ्त राशन और रिटायरमेंट होने के बाद पेंशन। साथ में ही आपको कैंटीन की सुविधा भी मिलती है। कैंटीन से आप बहुत सारा सामान ले सकते हैं जो आपको सस्ते रेट पे मिलता है। आप कार बाइक भी ले सकते हैं जो आपको कंसेशन रेट पे मिलती है, और आपको कैंटीन से वाइन एंड बियर भी सस्ते रेट पे मिलती है। अब बात करते हैं नंबर एक की। नंबर एक पर है इंडियन सिविल सर्विस। यह भारत की टॉप government job है। इंडियन सिविल सर्विस में ias, आईपीएस, आईआरएस जैसी चौबीस पोस्ट हैं, जिसमें जाकर आप अपना career बना सकते हैं। इस job में आपको salary के साथ कई पर्क्स भी मिलते हैं, जैसे घर, ड्राइवर, कार, बिजली बिल आदि। इसका एग्जाम बहुत ही कठिन होता है। हर साल कई लाख लोग इसका एग्जाम देते हैं, लेकिन उनमें से कुछ ही पास हो पाते हैं। यह भारत का सबसे मुश्किल एग्जाम भी माना जाता है। इसका एग्जाम देने के लिए आपकी एज 21 साल से 32 साल के बीच में होनी चाहिए और आप किसी भी फील्ड में ग्रेजुएट हों। अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो मैक्सिमम एज 32 साल है और आपको छः अटैम्प्ट मिलते हैं। ओबीसी में नौ अटैम्प्ट मिलते हैं और एस सी में अनलिमिटेड अटैम्प्ट आपको मिलते हैं। यह परीक्षा तीन चरणों में होती है। सबसे पहले प्रीलियम एग्जाम होता है जो हर साल जून में होता है। उसके बाद मेन एग्जाम होता है जो अक्टूबर महीने में होता है। इसके बाद इंटरव्यू फरवरी से अप्रैल तक चलते हैं। यूपीएससी एग्जाम में मार्किंग जो होती है बड़ी टाइट होती है। जो यूपीएससी के 2019 के टॉपर थे प्रदीप, उनकी टॉप रैंक थी, उनको टोटल मार्क जो मिले थे 52.9 परसेंट। आप अंदाजा लगा सकते हो कितना कंपटीशन है। आप एग्जाम पास करने के बाद एसडीएम या डिप्टी कलेक्टर लग सकते हैं। पुलिस में आप डीएसपी या एसपी लग सकते हैं। इसमें प्रमोशन होके आप पुलिस में कमिश्नर तक और ias में आप कैबिनेट सेक्रेटरी तक जा सकते हैं। आपको पहली salary लगभग साठ हज़ार और रिटायरमेंट तक आप ढाई लाख तक जा सकते हैं। थोड़ा टॉपिक से अलग हटके बात करते हैं। क्या आप जानते हो एक सरकारी job ऐसी भी है जिसमें ना कोई क्वालिफिकेशन, ना कोई स्टडी, ना कोई एज लिमिट और उसमें पेंशन भी मिलती है और सारी सुविधाएं भी मिलती हैं। अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं। दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट्स करके जरूर बताएं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकॉन का बटन भी दबाएं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।